आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज एक ऐसे टॉपिक को चुना है मैंने जो कि भविष्य से संबंधित है। जब किसी देश के नागरिक फ्यूचर को लेकर के चलते हैं, कल्पना करते हैं कि फ्यूचर में क्या होगा, तो फिर वो अपना वर्तमान सही करने के लिए प्रयासरत होते हैं, कोशिश करते हैं। आज़ादी के बाद अगर आप देखें तो भारत का एक आज़ादी से पहले का इतिहास है, तो हमें अपने इतिहास से भी सबक लेना चाहिए। इतिहास के अंदर बहुत सारी ऐसी घटनाएं हुई हैं जो हमारे वर्तमान को दिशा देने का काम करेंगी, अगर हम दिशा प्राप्त करने की कोशिश करें तब। यह हमारी कोशिश पर डिपेंड करेगा। पहले देख के चलते हैं, थोड़ा सा पहले चलते हैं, इतिहास में चलते हैं। महाभारत काल में आप चलिए, यानी आर्यों के समय में चलिए, आप देखिए तो पूर्व वैदिक काल आपको दिखाई पड़ेगा, जो कि 1500 ईसा पूर्व से लेकर के 1000 ईसा पूर्व तक है। लगभग 500 साल का आप मान के चलिए शासन रहा आर्यों का पूर्व वैदिक काल में, जिसके अंदर समाज को अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो वो वर्ण व्यवस्था पर तो आधारित था, लेकिन वो वर्ण व्यवस्था जन्म पर आधारित नहीं थी, कर्म पर आधारित थी। एक ही परिवार के अंदर वैद्य भी रहते थे, आटा पीसने वाले भी रहते थे, यानी एक ही परिवार में अलग अलग व्यवसाय करने वाले लोग रहते थे। वो व्यवसाय चाहे कितना ही निम्न होता था, उससे कोई फ़र्क स्टेटस पर नहीं पड़ता था। बाद में जब उत्तर वैदिक काल की अवस्था आई एक हज़ार ईसा पूर्व से लेकर के छः सौ ईसा पूर्व तक की अवस्था में, तो फिर जो वर्ण व्यवस्था है वो जन्म पर स्थापित हो गई। जब वर्ण व्यवस्था जन्म पर हो गई तो बाद में फिर जातिवाद की स्थिति भी देखने को मिलती है, तरह तरह की जातियां प्रकट हो गईं। जो रक्षा का दायित्व है वो क्षत्रियों के हाथ में चला गया, और जो शूद्रों की स्थिति थी वो सेवा करने वाली हो गई, और वैश्य लोग कृषि करते थे और व्यापार करते थे। बाद में बौद्ध धर्म और जैन धर्म का जब विकास हुआ तो वैश्यों ने पूरी तरीके से कृषि करना छोड़ दिया। क्योंकि जैन धर्म ने अहिंसा की बात की थी, जिसमें कि जीव जंतुओं के खेत में कीड़े मकोड़ों की हत्या हो जाती थी, तो कहीं ना कहीं हिंसा होती थी। तो जैन धर्म के जो, जो मानने वाले थे वो पूरी तरह से व्यापार से जुड़ गए, और आज भी वो ज़्यादातर व्यापार ही करते हैं। बौद्ध धर्म में भी अहिंसा की बात है। तो कहने का अर्थ ये कि जो विकृति समाज के अंदर पैदा हो रही थी उसको ठीक करने का कुछ काम बौद्ध धर्म में किया गया और जैन धर्म में किया गया, लेकिन फिर भी समाज का जो ढांचा था वैसे ही रहा, वर्ण व्यवस्था वैसे ही बनी रही। क्षत्रियों के हाथ में ही देश की रक्षा करने का दायित्व रहा। भारत में समय समय पर आक्रमण भी होता रहा, कभी सफलता मिलती थी, कभी असफल भी हो जाते थे। तो होता यह है कि उस समय समाज विभाजित था, और जब भी विभाजित समाज होता है तो फिर पूरी एक संगठित शक्ति जो है वो मिल करके समाज की रक्षा नहीं कर पाती है। किसी एक वर्ग पर हम रक्षा करने का दायित्व जब दे देते हैं तो फिर अगर वो वर्ग असफल हो जाएगा तो फिर पूरा समाज जो है वो कहीं ना कहीं दूसरे जो आक्रमणकारी हैं उनके अधीन चला जाएगा। और भारत का इतिहास आप देखें ऐसा ही रहा है। हुणों को भी आक्रमण होता रहा, शक भी यहाँ पर आए, पहलों भी आते रहे। गुप्त काल में देखिए हुणों ने आक्रमण किया, लगातार हमला होता रहा। फिर महमूद गजनवी का अटैक हुआ, फिर गौरी ने अटैक किया, फिर पूरा मुगलों का दौर आगे चला तुर्कों के बाद।
तो समाज को एक जब हम करें, करते हैं और आपस में प्रेम जब रहता है तो वो समाज बाहर से होने वाले हमलों को रोक लेता है। इतिहास से ये सबक है। पहले हमारा समाज एक नहीं था, कोई ये नहीं कह सकता कि पहले समाज के अंदर बड़ा प्रेम था। समाज बटा हुआ था, अलग अलग वर्ग में बटा हुआ था, तो उसकी शक्ति भी तो विभाजित होगी। अगर हम एक इकाई के रूप में समाज को देखें तो समाज में जो लोग रहते हैं उनके बीच में अगर विभाजन होगा तो फिर वो समाज एकीकृत होकर के, संगठित होकर के किसी भी बाह्य आक्रमण का मुकाबला नहीं कर पाएगा। उसकी सेना में अलग अलग प्रकार के लोग नहीं हैं, और जब अलग अलग प्रकार के लोग होते हैं तो सबकी अपनी अपनी क्वालिटी होती है, लड़ने की क्षमता होती है। जैसे एकलव्य थे देखिए, तो द्रोणाचार्य ने उनका अंगूठा ले लिया था, लेकिन वो वीर थे, कितने बड़े तीरंदाज थे, आज तक उनकी चर्चा मिलती है। तो कहने का अर्थ ये है कि समाज जब एक होता है तो फिर समाज के सारे वर्गों से सेना में लोग भर्ती होते हैं और सबकी अपनी अपनी कहीं ना कहीं क्वालिटी होती है, तो एक शक्ति में विविधता आ जाती है, तेज़ी भी रहती है, तो उससे क्या होता है कि मुकाबला करने में आसानी हो जाती है। अब आते हैं हम आज़ादी के बाद। अभी क्या है कि जब संविधान भारत का बना तो अब तो आप सेना में देंगे कि पूरी विविधता देखने को मिलती है, लेकिन आज भी हमारा समाज जो है वो कहीं ना कहीं उतना एक नहीं है। हालांकि उसमें एकता आई है, शहरीकरण हुआ है, शहर बसे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं दूरी दिखाई पड़ रही है। और अब तो ये थोड़ा सांप्रदायिक राजनीति जो चल रही है, इसने समाज को कहीं ना कहीं फिर पीछे करने का काम किया है। एक ध्रुवीकरण की जो राजनीति चल रही है, इस राजनीति को करेक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि भविष्य में अगर हमारा चीन से कोई युद्ध होता है, किसी भी प्रकार का किसी भी स्वरूप में कोई संघर्ष होता है, तो हम चीन को तभी पीछे कर पाएंगे जब हमारे समाज की एकता स्थापित रहेगी ना। हमारा समाज एक होगा, आपस में प्रेम होगा, और प्रेम होगा तभी क्या होता है कि एक जोश आता है, फिर अपने देश की रक्षा करने के लिए सारे वर्ग जो है वो सक्रिय होकर के पार्टिसिपेट करते हैं। और यही संविधान की मंशा भी है। संविधान को अगर हम समझने की कोशिश करें, उसकी प्रस्तावना को देखें, तो उसकी प्रस्तावना बहुत ऊंचे मूल्यों को लेकर के स्थापित है। उसमें हम भारत के लोग कहा गया है, शुरू में ही कहा गया हम भारत के लोग। तो देखिए कितनी एकता की बात आ रही है, प्रेम की बात आ रही है। और संविधान ने दायित्व भी रखा है भारत के नागरिकों पर कि देश की एकता और अखंडता के लिए मिल करके जागरूक रहेंगे, संघर्ष करेंगे। यानी देश की सुरक्षा का दायित्व तो नागरिक उठाएंगे, सेना तो उठाती है, सेना के जो भी सदस्य होते हैं वो समाज से ही जाते हैं। तो जो राजनीति अभी चल रही है वो राजनीति आगे और ज़्यादा उसमें गिरावट देखने को मिलेगी। इसलिए ज़रूरी है कि जनता जो है इस बात को महसूस करे, जनता के अंदर जो अलग अलग प्रकार के लोग हैं वो शिक्षित करने का काम करें, नहीं सही नहीं है। जब एक प्रतिकार होता है, विरोध होता है, तो फिर राजनीति चाहे जितना ही विकार पैदा करे वो विकार पैदा नहीं हो पाता। लोग जो है नेताओं पर नियंत्रण लगा लेते हैं। आज आप देखें, जब विरोध करते हैं नेता, नेताओं का विरोध जनता के द्वारा किया जाता है, तो किसी भी नेता के ऊपर हिम्मत नहीं होती कि वो जनता के बीच ऐसे लोग चले जाएं। तो ये होगा तब जब बीज बोने का काम जो किया जाता है तो बहुत चालाकी के साथ किया जाता है ना भाई। जिनको राजनीति करना है वो तो बहुत सूक्ष्मता के साथ समाज को तोड़ने के लिए पूरी प्लानिंग करेंगे ना, उसमें वो मीडिया का भी सहयोग ले, लेंगे, उसमें सारे ऐसे एलिमेंट जो समाज के अंदर उग्र होते हैं उनकी भी मदद ली जाएगी।
तो जिस आधार पर भी, जिस उद्देश्य को भी लेकर के चला जा रहा हो, कोई समूह चल रहा हो, तो वो समूह अगर समाज को डिस्टर्ब कर देगा, समाज को विभाजित कर देगा, और ये जानते हुए भी कि पड़ोस में दो देश बैठे हुए जिनके पास की परमाणु बम है, उनसे युद्ध भी हो चुका है और भविष्य में संयुक्त युद्ध की कोई ना कोई संभावना भी है, तो ऐसे में हम अपने समाज को अगर कमज़ोर करते चले जाएंगे तो फ्यूचर में कैसे संघर्ष होगा? क्योंकि कोई समाज ही जो है वो देश की रक्षा करता है, सेना तो करती ही करती है, समाज के लोग भी करते हैं, समाज के वजह से तो सेना को मनोबल मिलता है। अगर समाज हमारा कमज़ोर होगा तो समाज के सदस्य तो सेना में जाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि देश का जो फलक है, देश की जो परिधि है, यानी जो समाज है हमारा, उसको मजबूत किया जाए। जब हम अपनी सोसाइटी को मजबूत करेंगे तो फ्यूचर में अगर कोई संकट आता है, जैसे चीन जितनी तेज़ी के साथ प्रगति कर रहा है और उसने अपनी फ़ौज बॉर्डर पे बैठा रखी है, और इससे पहले जहां पेट्रोलिंग भारतीय सैनिक करते थे आज नहीं कर पा रहे हैं, लगातार बातचीत चल रही है, कई राउंड की बातचीत हो चुकी है, लेकिन सेना पीछे उठ हटाने का काम चीन के द्वारा नहीं किया जा रहा है। और चीन पर भरोसा इसलिए नहीं किया जा सकता है, वहीं तो मंगोल साम्राज्य भी था। अगर आप मंगोलिया और पूरा चीन का इलाका देखें तो वहाँ मंगोल ही साम्राज्य था, चंगेज़ खान का पूरा वो क्षेत्र था वो। और फिर देखें कि कितना अटैक उस समय चंगेज़ खान के बाद भारत पे हुआ, जबकि अलाउद्दीन खिलजी ने उनको बारह सौ बानवे से लेकर के तेरह सौ आठ के बीच में पीछे हटाने का काम किया, दिल्ली में बाजार व्यवस्था को लागू किया और मंगोलों के आक्रमण से, आधिपत्य से भारत को कहीं ना कहीं बचाने का काम किया। वो इन, उन्होंने अपना एक दायित्व तो पूरा किया एक शासक की हैसियत से। तो आगे जा कर के भी आज देखें चीन की शक्ति बढ़ती चली जा रही है, वो विज्ञान मतलब जिस तरह से टेक्नोलॉजी के फील्ड में आगे जा रहा है, सेना के क्षेत्र में आगे जा रहा है, अर्थव्यवस्था मजबूत है, वहाँ पर जिस तरह से बुलेट ट्रेनें चल रही हैं, बहुत तेज़ी के साथ चीन ने प्रगति की है। और जब भी प्रगति होती है तो देश के अंदर प्रमाद आ जाता है, घमंड आ जाता है, तो फिर वो लोग अपने पड़ोसियों को के ऊपर चढ़ने की कोशिश करते हैं। तो भविष्य में भारत का चीन से अगर कोई संघर्ष होता है, ना हो तो बेहतर है, यानी किसी चीज़ की हम कल्पना लेके चल रहे हैं, लेकिन अगर ना हो तो बेहतर है, लेकिन अगर होगा तो फिर हमारी जो अभी राजनीति चल रही है, जिस तरह से हम तो अपने समाज को पूरी तरीके से तोड़ देंगे, हमारा पूरा समाज ही बिखर जाएगा, क्योंकि दो समुदाय हिंदू और मुसलमानों के बीच में अगर संघर्ष हो गया तो फिर क्या हो जाएगा, मनमुटाव की स्थिति देखने को मिलेगी ना। तो ऐसे में इस चीज़ की कभी भी गलती नहीं करनी चाहिए। लोग अगर गलती करेंगे तो फिर सज़ा भी लोगों को उठानी पड़ती है। इतिहास से सबक लेना चाहिए। इतिहास में बहुत सारी घटनाएं दर्ज हैं। जब हम इतिहास से सबक लेंगे तब हम अपने फ्यूचर को, अपने देश की रक्षा करने के लिए कोई कदम उठा सकते हैं। और जब हम खुद एक होंगे, हमारा समाज एक होगा, तो उसका संदेश दूसरे देशों को भी जाता है, तो फिर दूसरे देश हिम्मत नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि जो भी राजनीति चल रही है उसको रोकने की कोशिश की जाए। सांप्रदायिक जो राजनीति है, ध्रुवीकरण वाली जो राजनीति है, उसको रोकने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। अगर हमने इसको नहीं रोका और यही हमारा ध्यान चलता गया तो होगा ये कि भारत के अलग अलग प्रांतों में दंगे होते रहेंगे और जहाँ भी दंगे होते हैं तो फिर वहाँ की अर्थव्यवस्था ठप पड़ जाती है। तो उस राज्य की जो अर्थव्यवस्था, मतलब उस ज़िले की अर्थव्यवस्था जो भी उत्पादन करती, जो भी पूंजी का सृजन करती, वो सृजन तो कुछ समय के रुक जाएगा ना। तो ऐसे में अगर दंगे होते रहेंगे भारत के क्षेत्रों में तो समाज के अंदर इससे क्या होता है, एक बुरा माहौल पैदा होता है, अविश्वास की भावना पैदा होती है। तरह तरह से मीडिया में रिपोर्टें आती हैं तो उससे और अविश्वास गहराता चला जाता है, तो इससे हमारे समाज के ऊपर असर पड़ता है। तो इसको रोकना बहुत ज़रूरी है। ये रोकने का काम तब होगा कि वो जागरूकता से होगा। हम जागरूक होंगे तब जब भविष्य के संदर्भ में हम सोचेंगे कि चीन के जैसे देश से, और अब आगे तो चीन ने पाकिस्तान में बहुत इन्वेस्टमेंट कर रखा है, तो अब जो भी ख़तरा होगा वो अकेला चीन की तरफ से नहीं होगा, बल्कि दो देशों से भी टकराने की स्थिति हो सकती है। तो भारत भारत की सेना उस संदर्भ में तैयारी भी की जा रही है, लेकिन समाज अगर हमारा कमज़ोर होगा तो फिर कहीं ना कहीं आगे एक संकट की स्थिति देखने को मिल सकती है, इसलिए उसको रोकना बहुत ज़रूरी है। हमें इस बात को सोच लेना चाहिए कि हमारा प्रयास जो है हमारे देश के लिए होना चाहिए, देश की एकता और अखंडता को बनाए रखना देश के नागरिकों का कर्तव्य होता है, इसके लिए अपने को समर्पित करना चाहिए।